तुम यहां इस वक्त क्या कर रहे हो जी मैं तो बस देखो जूट मत बोला मैं मैं जूट क्यों बोलुआ नहीं कोई तैसी बात है जो तुम हम सब से चुपा रहे हो रोहन जी की जान के पिछे क्यो पड़े हो तुम और क्या बिगाड़ा एं उन्होंने तुम्हारा ये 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 आप यह आप क्या रही है तुम्हारी तरह जूट बोलना और वातों को इधर उधर गुमाना यह हमारी आदत नहीं है देखो हमसे जूट बोलने की गल्टी भी नगए अब सच सच बताओ कहा जा रहे थे और हमें देखकर क्यों भागने की कोशिश कर रहे थे हां देखिए आप मुझे पर रिल्जाव लगा रही है अगर हम तुम पर इंखर नगा रहे है तो यह सही अलै देखो सच सच जवाब दो था यह नहीं तो उसको मरा नेचे नंगाा नेची सुन उपर कहा जा रहे थे तुम रोभन जी के कमरे में गये थे, बताओ मैं रोभन जी के कमरे में कि जाऊंगा और कमरा नीहीं, मैं तो वलकि उपर भी नहीं कहा था मैं तो सीधे या किचन में आया था, फूबी पानी पीने अच्छा, तुम्हें इतनी प्यास लगी थी कि तुम लाइट जलाना भी भूल गये देखो, हम तुम्हारे इन जूटी बात उपर यकीन नहीं करने वाले चीक है, अगर तुम उपर से नीचे नहीं आ रहे थे, तो वो कौन था, जो नीचे आ रहा था और अचानक यहां गायब हो गया, कौन है वो, बताओ, देखिए, आपके इन बेतु के सवालों का कोई जवाब नहीं मेर पास, इसले पहतर होगा, कि आप उसी से जाकर इस सवाल का जवाब पूछें, उससे नहीं अगर हमारे इन सवालों का जवाब तुम नहीं दोगे, तो भी हम ढूपने, क्योंकि अगर तुमने रोहन जी को कोई नुकसान पहुचाने की कोशिश भी की लो, तो हम ऐसा नहीं होने तेंगे, मलिका का क्या हाल हुआ, ये तो तुमने देखी लिया, अगर हमारा शक्स सही निकले, तो हम तुम्हे क्या ससा देंगे, इसका अंदाजा तुम लगावे ने सकते हो। इस खर में, ना तो कोई मेरी बात सुनता है, और ना है किसी को मेरी परवा है। और अब अगर रोहन की शादी पुरे समाज के सामने बिट्टों के साथ हो गई, तब तो उसे इस घर से निकलना और भी मुश्किल हो जाएगा। कुछ तो करना होगा, कुछ तो करना होगा, कैसी भी करके इस शादी को रोखना होगा मुझे, अगर इस घर में मुझे अपना राज कायम रखना है, तुम… क्या वाहते जगरही हो अभी तरह, परशान हो, मेरी परेशानी तो आप अच्छी तरह से चानते हैं, फिर यह हमदादी कानाटक यू कर रहे हैं, अरे इतनी राद तक जगे में देखा इसलिए फूच लिया, मेरी नीन दुड़ा कर आपको तो चैन की नीन दानी ही है, पर कम से कर मैं ऐसे सवाल पोच कर मूँ, जले पर नमक तो मत छिड़की है, क्या चल रहा है तुम्हारे दिमाग में मैं सोमच गया, बहू के बारे में सोच रही है, है न, कि कैसे उसने सारे घर में सब का दिल जीत ले, सब उसकी सुनने लगे, सब उसकी बात मानने लगे, अब कैसे उससे डीचा दिखा कर, अपने रस्ते से हटा के, अपना राज वापस से कैसे जमा होगी, यही सोच रही है, हाँ, हाँ, मेरा मतला वो नहीं है, अब आपको मेरी बातों पर हसी भी आने लगी, हस लीजिए, लेकिन याद रखेगा, अगर इसी तरह बिटो बिटो करते रहना, तो वो दिन दूर नहीं है, जब फूट फूट कर रूना पड़ेगा, अब ही तो सिर्फ मेरी नीद गई है, बहुत जल्दी वो आप सब लोगों का सुख चैन भी चीन लेगी, मैं तो चैन की नीद सोने जा रहा हूं कामनी, तो तुम्हें अगर नीद नहीं आ सुख चैन तो मैं चीनने वाली हो उस पट्टो का, कामनी इतनी कमजो नहीं है, कि एक अनपड़ कवार से डर चाहे, आज से चैन की नीद सोंगी मैं, और रात रात भर जागीगी वो पट्टो ये मस सबचना कि मेरे जाने से बचके तुम लोग, पीट परवार करने वाला दुश्मन और भी कतरदाक होता है अगर तुम से नहीं होता, तो मुझे ही खत्म करना पड़ेगा मैं तबस इसना ही कहना चाहता हूं कि केबल खरों से इतना खुन तोड़ी वैसकता है पहले तो हमें सिर्फ शक्त था, अब यकीन होता जा रहा है कि हो ना हो, वो अच्छा ही है जिसके बार में मलिका कहकर गई थी यहाँ, इस घर में तो सब अपने ही हैं और चाहे कितनी बड़ी बात क्यों नहीं हो, कोई अपनों का खुन बहाँ नहीं सकता नहीं बस एक अजय ही है, जो बहार से लया है और मलिका की मदद कर सकता था और यह सब जो रोहन जी के साथ हो रहा है वो तो उसके आने के बाद ही शुरू हुआ है उसके चहरे पर जो डर और खप्राड भी थी हमें तो लगता है कि उसके दिमाग भी कुछ ने कुछ गलत चलिये रहा है हाँ और कोई हो ही नहीं सकता अगर कोई दुश्मन है इस घर में तो वो अजय ही है लेकिन अजय की रोहन जी के साथ क्या दुश्मन ही हो सकती है वो रोहन जी को क्यो नुटसान पॉचाएगा क्यों वो क्या करें, बहुत सोचने के बाद भी हमें इस सवार का जवाब नहीं मिल रहा है, कि आखे राजे है क्यों रोहन जी की जान का दुश्मन बना हुआ है, अब हम जाता देच चुब भी नहीं बैठ सकते, पता नहीं, वो अगली बार क्या कर बैठे, अब हमें रोहन जी को ये बात बता देनी चाहिए, कि आजय ही है, जो मलिका की मदद कर रहा था, और उनके जाने के बाद भी, रोहन जी को नुकसान पहुचाने की कोशिश कर रहा है, हमें बता देनी चाहिए, तो सो ही नहीं अभी तक, सब ठीक है ना, नहीं, क्यों है अब उत्तरची, इस वक्त चाची जी को परेशान करना ठीक नहीं होगा, रोहन जी से बात करके ही चाची जी से बात करूंगी, वो, हमारा ये मतलब है कि, हमें नीन नहीं आ रही है, कोई पात नहीं है चाहिए, लेकिन आप, आप अपत सो हैं नहीं, अरे, पुत्तर, नीन कहां से आएगी, तेरे चाचा जी अभी तक नहीं है, बस उनका इंतिजार कर रही थी, तेरे कमरे की लाइट जलती भी देखी, मैं यहां आ गई, तू क्यों नहीं सोई, रोहन के बारे में सोच रही थी, है ना? हाँ, जी, देखा, मुझे पता था, ओए बुत्तर, यह सिप तुछ अकेली के साथ नहीं हो रहा है, व्या से पहले न, सब के साथ ऐसे ही होता है, बड़े सुन्दर सुन्दर सपने देखते है, असल में व्या के बाद जब आग कुलती है, तो बंदा यह कहता है, यह से अलग है न, अराम से सो ले, और सुन्दर सुन्दर सपने देख, बाकी पुत्तर, मेरी तो यही दुआ है रभ से, कि तेरा सच, तेरे सपनी से भी ज़्यादा सुन्दर हो, और पुत्तर, उसके बाद तेरा और रोहन का व्या होगा, फिर दोनों एक साथ, हाँ, हाँ, शेले से चैरे, पर चंता की लकीरे अच्छी नहीं लगती, यह लकीरे हम बढों को देदे, पुत्तर, तो मैनों दस, क्यव है? बोल, पुत्तर?, तो मुझे नहीं बोलेगी, तो तो किस से कहेगी? अगर तू अबे भी नहीं बोली न, मैं यही मानोंगे कि तू मुझे मा कहती है, मानती नहीं है नहीं चाजी जी आप तो जानती ही है कि मलिका जाती जाते क्या कहकर गई थी कि कोई और है इस घर में, जो रोहन जी का बुरा चाहता है और उनकी जान लेना चाहता है आप तो जानती है न, तो क्या, तुझे पता है वो कौन है हाँ, लेकिन हमारे पास कोई सबूत नहीं है बस हमारी शक्की सुई उस पर आकर आटक चाहती है हमेशा अच्छी, कौन है वो, तो एक पर बोल, फिर देख, मैं उसका क्या हस्टर करती हूँ अच्छे, अच्छे अगर तो उनसे नहीं होता, तो मुझे खत्म करना पड़ेगा अच्छे, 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 अच्छे खाटाचेक एक वुछे तो पहले दिन से यृ बंदा पसंद नहीं था लेकिन मैं क्या करती है, उसके भाई साब के जान बचाई थी ना तुछ कह भी तो नहीं सकती हूँ लेकिन पुटतर, अगर ते्रा शक सही है तो देखना, मैं उसके सथ क्या करती हूँ लेकिन क्या करो, भाई साब बे तो बिना सबूत के नहीं मानेंगे ना? तो अब हम क्या करें चाजी जी? कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा. पुत्तर, ये बात तो किसे और से भे तो नहीं कही न? नहीं, मगर हम ये सोच रहे थे कि ये बात रोहन जी को बता दे. शायद उनके पास कोई तरकीप हो, सच का पता लगाने की. ये तुने बहुत अच्छा सोचा. सच कहे, तो रोहन पुत्तर बहुत किसमत वाला है. कि तू उसकी जिन्दगी में आई है. अब मुझे रोहन पुत्तर के लिए कोई जिन्दा नहीं है. तेरे रहते कोई उसका कुछ नहीं बिगार सकता. पुछ दिनों में इतना कुछ हुआ है उनके साथ. अब कहीं जाकर रोहन जी बे फिक्रों होके सोपा रहे है. मगर हम भी क्या करें? अजे के बार में भी तो बताना ज़रूरी है. लेकिन गल्पी तो बता सकते हैं. नहीं नहीं. हम कल तक नहीं रुख सकते. हर गुजरते पल के साथ ये खत्रा रोहन जी के करीब और आता जा रहा है. इतना आसान नहीं कोई भी काम. लोगों की नज़र मुझे पर इसलिए चुटकी बचाते ही काम पूरा नहीं होगा. मैंने तुमसे कहाने कि मैं कोशिश कर रहा हूँ, तो क्या करूँ? कोई तुमसे भी लटक जाओं, हाँ? कोशिश तो की ने मैंने, पर बतानी बार बार कोई ना कोई मेरे बीच बाया आता है, तो मैं क्या करूँ? ठीक है, तो मैं फिक्र मत करूँ. मैं आज़रात को सारा काम कथ्नम करदू. एंड प्लीज, मुझे आप और परिशान मत करना. गुट-प्लीज, प्लीज, तो मैं बार इसे घराब हैं, क्या हम सही कर रहे हैं, इस वक्त इनहें बात पता करूँ? पता नहीं कहीं इस बात के वज़े से वो और और परेशान ना हो जाए मगर इन्हें बताना भी तो सरूरी है कुछ वक्त तो हम रुख ही सकते हैं शाहिद तब तक अजे की सचाये खुद ही सामने आ जाए अभी हम रोहन जी को आराम करने देते हैं अजे के बारे में हम रोहन जी को कल ही बताएंगे अजुछ खुद करने वे बताएंगे अजे के ढाएंगे छोप्त बताएंगे क्लिक तो उब्या छोच्त माहम क्लिक क्लिक युद झाल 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 झाल